नमस्कार दोस्तों, रेलवे CBT2 का रिजल्ट आ चुका है, रेलवे लोको पाइलेट का रिजल्ट आ चुका है, तो देखिए जो रिजल्ट 6 तारी को जारी होने वाला था, वो 5 तारी को ही जारी हो चुका है, और ये मैं कटब दिखा रहा हूँ आपका, गुवाहती बोड का तो देखिए जनरल के लिए गया है 47, AC का 30, ST का 25, OBC का 35 तो बहुत ही कम कटप गया है तो रेलवे ने कटप जारी कर दी है लगभग बोट के कटप आ चुके हैं तो मैं आपको बारी-बारी से दिखा रहा हूँ तो यह है गुवाहटी का बोट का कटप और यह देखिए मुझभफरपूर का कटप यह है तो देखिए जनरल के लिए है 40, ST 32, ST 28, OBC 30 और एक्स सर्विसमेन वेगर अगर देख लिए जाब अस्क्रिन सोट आप ले सकते हो तो एलपी का रिजल्ट आ चुका है और 16 तारी को ही एक्जाम होने जा रहा है तो अच्छे से साइको में लग जाई यह त्यारी में चलिए देखिए मैं इलाहबाद का आपको दिखा दे रहा हूँ है तो इलाहबाद का कट अब कितना गया तो 58 जनेरल का ओभी टवाद का फोटी फोर है तो इलाहबाद का भी कट आपको आचुका है अब मैं आपको दिखा दे रहा हूँ अजमेर का देखिए जमेर का कट अप हाई गया है 65 गया है impress जनरल के लिए और भी सी के लिए फिप्तिसेवन तो आज मेहर का कटाप हाइ गया हुआ है उसके बाद देख लीजे आप marketing लीफ कर्म का काफि़ रही है सबसे जादा कटप तिर्वनपुर्म का हाइं सिर्वनपुर्म स का साथ गया हुआ है तो यह तिरुवनपुरम का कटफ है और यह दिखिए पटना का तो पटना का का काफी कम कटफ गया हुआ है जेनरल के लिए 40 नमबर और OVC के लिए मातर 30 नमबर तो पटना के लिए काफी कटफ लो गया है पटना का ति आपका रिजल्ट आ चुका है तो साइको का त्यारी में अच्छे से लग जाईए और सुल्लत तरीकों ही आपका साइको का एक्जाम होने जा रहा है तो बहुत बहुत बधाई हो जिनका सेलेक्शन हो चुका है अच्छे से साइको का त्यारी कीजिए All the best